आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Gmail अकाउंट में pdf kaise save kar सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आपको इसके लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में Gmail ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस टाइप का एक पेज आ जाएगा। यहाँ पर अगर आप अपने किसी दूसरे अकाउंट में सेव करेंगे, किसी और आईडी में सेव करेंगे, तो सबसे पहले आप इसे चेंज कर सकते हैं। तो आप बाद में भी चेंज कर सकते हैं। तो पहले चेंज करने के लिए ऊपर प्रोफाइल फ़ोटो पर क्लिक करके Gmail अकाउंट सेलेक्ट करिए। फिर आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे कंपोज़ का, या फिर एक पेंसिल का आइकन बना हुआ है इस पर, तो इस पर क्लिक करते हैं। हो सकता है आपके फ़ोन में एक प्लस का आइकन होगा कंपोज़ की जगह, तो आप उस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ्रॉम टू। फ्रॉम में यहाँ पर आपका जो Gmail अकाउंट है वो एंटर हो जाएगा, यानी कि ऑटो फिल हो जाएगा। अगर आप चेंज करेंगे तो एरो पर क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। तो जिस Gmail अकाउंट में pdf सेव करेंगे आप उसे सेलेक्ट करिए। तो यहाँ पर आपको टू में सेम अपना ये वाला अकाउंट एंटर करना है जिसमें आप pdf अपना सेव कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम एंटर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेम आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आपको मिलेगा एक ऑप्शन ऊपर अटैचमेंट का, तो ऊपर इस ऑप्शन पर क्लिक करिए, अटैच फाइल पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको अपना pdf सेलेक्ट कर लेना है। तो आप तो हमने ये सेलेक्ट कर लिया है और ये सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर अगर कुछ लिखना है तो आप लिख सकते हैं। और उसके बाद सेव करने के लिए ऊपर एक सेंड का ऑप्शन आएगा, यानी कि शेयर करने का, तो इस पर आप क्लिक करिए सिंपली और यहाँ पर ये सेम आपके Gmail पर आ जाएगा। तो यहाँ पर ये सेव हो चुका है। जब आपको इसे देखना होगा तो आप तीन लाइन पर क्लिक करेंगे, ऊपर नीचे आपको जाना है सेंट वाले ऑप्शन पर और यहाँ पर आपको मिल जाएगा अपना ये वाला मैसेज। इस पर क्लिक करके आपको pdf मिलेगा। डाउनलोड पर क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने Gmail par pdf को सेव कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।